Hello everyone, welcome back. आज की वीडियो में अपन DUCTABLE एसीओ के जो ड्रेन पंप्स रहते हैं ना उसके बारे में बात करेंगे। मतलब वो ड्रेन पंप्स कहीं को लगाते हैं, फिर लगाए तो भी INSTALLATION करने का क्या तरीका है, पहले अनबॉक्सिंग कर लेंगे, उसके बाद में डिटेल देखेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करो। तो अब देखो डब्बे में अपने को 3-4 चीज़ें आते हैं। एक केबल आता जिसमें मेन सप्लाई का फेस न्यूट्रल अर्थिंग का केबल है ये। उसके बाद एक मैनुअल है अपने को, फिर DRAIN PUMP है। DRAIN PUMP क्या है, मैक्स हाई फ्लो का DRAIN PUMP है ये, एस्प्रिन का है, मैक्स हाई फ्लो मॉडल है। और डब्बे में अपने को और कुछ भी नहीं आता, एक आध केबल टाई आती बस। और ये डब्बे पे जो है पूरी डिटेल लिखे हुई है। 550 लीटर पर आवर इसकी रेंज है, मतलब 550 लीटर एक घंटे में पानी फेंकता है। 145 US गिलास बोल के लिखे हुआ है। और 5 मीटर की रेंज है इसकी, 5 मीटर की हाइट तक पानी फेंकता है ऊपर तक, 16.5 फीट तक। मतलब अगर इंस्टॉल कर दिए के बाद में 5 मीटर ऊपर तक भी तुम ड्रेन पाइप लगाए तो वहाँ तक पानी फेंक के पहुँचा देता। बस इतना ही रहता ये DRAIN PUMP का। अब इसकी वायरिंग वही देख लेंगे अपन, वायरिंग कैसा लगाना है क्या है। तो अब इसमें देखो ऐसे का एक केबल आ जाता, ये केबल मेल जैक है, इसके अंदर एक फीमेल पोर्ट लगे हुआ है, इसके अंदर सिंबल कनेक्ट हो जाता वो। उसके बाद में जो है इसके अंदर 4 होल्स है, 4 होल में कहीं भी अपन DUCTABLE का जो आउटलेट है वो लाके कनेक्ट कर सकते। फिर इसके अंदर जो पानी स्टोर होता वो ये पाइप के ज़रिए बाहर जाता। अब ये पाइप के अंदर अपने को नॉर्मल जो पेट्रोल के पाइप्स वो यूज़ करते ना अपन, वैसे वाले पाइप कनेक्ट हो जाते। एक बार ये स्क्रू खोल लेता हूँ, खोलने के बाद में देखेंगे पंप के अंदर क्या क्या रहता। अब ये स्क्रू खोल के ये लॉक उठाते के निकल जाता। और ये पंप को अपन हैंग भी कर सकते हैं और कहीं भी रख भी सकते हैं। हैंग करने के वास्ते सिंपल 2 स्क्रू लगा देके नीचे स्केल भी दिया सो है कंपनी वाला, वो स्केल के जरिए पंप सही से बैलेंस है नहीं है देख लेके लगा दे सकते हैं समझो। अब एक मैं इसको तो सीलिंग पे रखने वाला हूँ, पहले अंदर देख लेंगे पंप के अंदर क्या क्या है। सिंपल ये लॉक उठाते कि ऐसा निकल जाता, पंप अलग टैंक अलग है इसकी। अब टैंक ऐसा अलग कहीं को होती बोले तो सर्विस करने ईजी होता अपने को, टैंक में जो भी डस्ट हुआ आता ना। और ये टैंक में देख सकते हैं दो साइड में अपने को जाली के टाइप में फिल्टर बने हुए हैं। ये फिल्टर कहीं को दिए बोले तो जब पानी आता ना अपने को, तो पानी में अगर कुछ भी कचरा वचरा है तो वो साइड में रुक जाना। और हर DRAIN PUMP के जैसा सिंपल इसके अंदर वही टेक्नोलॉजी यूज़ करे सो है, मतलब पानी आने के बाद में जो पानी स्टोर होता वो पानी स्टोर होती है फ्लोट स्विच ऊपर जाता, फ्लोट स्विच ऊपर जाके DRAIN PUMP को ऑन कर देता। फिर DRAIN PUMP में से जो भी आउटलेट जहाँ तक भी है वहाँ तक इन पानी पहुँचा देता, वहाँ से पानी चले आता इजीली। खैर अब इसका पावर सप्लाई लगा ले रहा हूँ। पावर सप्लाई एकदम सिंपल है, वायरिंग कुछ भी हॉट नहीं है, लाइन न्यूट्रल अर्थिंग 3 वायरा लगाना है बस। जहाँ पे मशीन का फेस न्यूट्रल है ना वहीं पे लगा लेना, कहीं को बोले तो मशीन ऑन हुए वक्त DRAIN PUMP भी ऑन हो जाना अपने को। अब ये पाइप लगा लेंगे। पाइप लगाते वक्त जो है एकदम ध्यान रख के आराम से लगाना, कहीं को बोले तो इसकी जो प्लास्टिक की नली है वो एकदम नाजुक है, अगर ताकत से लगाने गए बोले तो सीधा अंदर ही चले आती हूँ। अब ये पाइप कनेक्ट करने के बाद में इसको कैसा भी जिप टैग लगाना, नहीं बोले तो वाटर लीकेज का प्रॉब्लम आता फिर अपने को, क्योंकि इसका जो प्रेशर है एकदम ज़्यादा रहता, प्रेशर मारते कि सीधा पाइप निकल जाता, पानी पूरा सीलिंग पे गिर जाता। अब इसको अपन इंस्टॉल करते वक्त दो टाइप से लगा सकते हैं, एक तो सीलिंग पे रख दे सकते हैं, एक जो है बाहर हैंग कर सकते हैं। बाहर कैसे जगहों पे हैंग करते हैं, सीलिंग पे कैसे जगहों पे रखते हैं, वो बात कर लेंगे। अगर अपना AC ऊपर रहा सीलिंग के, मतलब ज़रा गैप रहा समझो एक 5-6 इंच, तो इन्हें आराम से फिट हो जाता सीलिंग के अंदर ही।
नहीं अगर पूरा सीलिंग को लगे हुआ है ac, अगर वैसे जगह पे अपन DRAIN PUMP अंदर ही सीलिंग में रख रहे बोले तो ड्रेन पाइप जो रहता ऊपर हो जाता, फिर ट्राई में से पानी बाहर ही नहीं आता। इन्हें पंप तो खींचना बहुत दूर की बात है, तो ट्राई में पानी जमा होकर वहीं पानी गिरना शुरू हो जाता। तो खैर पाइप जो है इसके हिसाब से मेजरमेंट ले लेके ला लेके अब इसमें 25 mm के होल्स है, ये आराम से लेके आके वहाँ पे कनेक्ट कर दिए तो पानी उसमें स्टोर होना शुरू हो जाता पंप मशीन चलते वक्त। फिर उसके बाद पंप अपना काम कर लेता, जहाँ भी पानी है वहाँ तक पहुँचा देता। यहाँ पे उतनी जगह नहीं है समझो, तो सही से अपने को नहीं समझ में आ रहा। एक अपोजिट और एक मशीन है वहाँ पे ले लेके जा रहा हूँ। अब यहाँ देखो ड्रेन पाइप में से पानी आया, आके सीधा सीधा यहाँ पे DRAIN PUMP में चले गया। DRAIN PUMP में जाने के बाद में इसका जहाँ भी आउटलेट है ना, आउटलेट का सीधा लेके आके पहुँचा देता पानी को। बस इतना ही रहता DRAIN PUMP में, और कुछ भी हॉट नहीं है, एकदम ईजी है इसका INSTALLATION करना। वो पाइप इंस्टॉल करा मैं, मतलब इंस्टॉल पहले से ही था लेकिन उसके अंदर प्रॉब्लम आ गया था, वो पंप ख़राब हो गया था तो उसको रिप्लेस करा मैं। अब इसके अंदर एक इंडिकेटर भी लगे हुआ रहता अपने को अगर पंप चल रहा तो। और मेन इंपॉर्टेंट बात और एक बोलना भूल गया मैं, जो इसका पाइप रहता ना, वो पाइप के ऊपर अपन ऐसा फोम लगा लेना, नहीं बोले तो अगर फोम नहीं लगाए समझो PVC pipe रहता, PVC pipe पे दबा के स्वीटिंग आता, स्वीटिंग आके पूरा पानी यहाँ पे गिरना शुरू होता अपने को, मतलब खतरा खतरा मिलके वो दरिया बनता समझो। तो ये जो पंप है सिंगल फेस पावर सप्लाई से चलने वाला पंप है, 230 वोल्टेज 220 वोल्टेज जो रहता ना। और ये DRAIN PUMP की जो कैपेसिटी है, मतलब टैंक की कैपेसिटी 1.7 लीटर है, 1.75 लीटर तक का पानी इसमें स्टोर होके उसके बाद उन्हें पानी फेंकता। और इसकी जो रेंज है, मतलब ऊपर हाइट फेंकने का, वो 5 मीटर तक ऊपर हाइट फेंक सकता। और ये पंप अपन कैसे जगहों पे लगाते हैं बोले तो जहाँ पे अपने को ड्रेन की जो लाइन है वो क्लियरेंस नहीं रहता, नीचे से अपने को देने के वास्ते क्लियरेंस नहीं रहता, वहीं से जगहों पे लगाते।